राजधानी दिल्ली में पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश ने दिल्ली में मौसम तो सुहाना कर दिया है, लेकिन इस बरसात ने दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की पोल भी खोल दी है। दिल्ली की कई सड़कों पर पानी लबालब है और इससे लोगों को आने जाने में काफी परेशानी हो रही है। इसके साथ ही डेंगू और चिकनगुनिया जैसी बीमारियों का खतरा भी बढ़ गया है। लेकिन चलिए, जनता को तो अब ये सब झेलने की आदत हो गई है, लेकिन एक वीडियो ने लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर जब सीएम कार्यालय का यह हाल है तो फिर दिल्ली में बारिश के दौरान सड़कों पर पानी जमा न होने की ख्वाहिश कोई कैसे रख सकता है। दरअसल दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के कार्यालय का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जहां इस वीडियो में सीएम केजरीवाल का ऑफिस तालाब बन गया है। यहां के अधिकारी और लोग हाथ में चप्पल लिए पानी को पार करते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के कार्यालय का बताया जा रहा है। इस वीडियो को लोग सोशल मीडिया पर खूब शेयर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जब सीएम कार्यालय का यह हाल है तो फिर दिल्ली का क्या होगा। लोग पूछ रहे हैं कि जब सीएम अरविंद केजरीवाल अपने कार्यालय में जल जमाव को नहीं रोक पा रहे हैं तो फिर वो दिल्ली में बारिश के इस मौसम में जल जमाव को कैसे रोकेंगे। लोगों ने इसको लेकर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार पर निशाना साधा है। अब जब सीएम अरविंद केजरीवाल के आवास का यह हाल है तो जनता तो सवाल पूछेगी ही। ट्विटर पर एक यूजर ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा, यह है दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का ऑफिस का हाल और ये लोग दिल्ली को सुधारेंगे, क्या मजाक है। वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा कि तालाब तैयार है और अब इसी तालाब से दिल्ली के लोगों को शुद्ध जल पहुंचाया जाएगा। लोगों ने इस वीडियो के सामने आने के बाद जमकर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का मजाक बनाया है और कहा है कि सीएम केजरीवाल जब अपने ऑफिस को ही जल जमाव से मुक्त नहीं कर सकते तो फिर वो दिल्ली को जल जमाव से मुक्त कैसे करेंगे। बता दें कि राजधानी दिल्ली में इस समय बारिश हो रही है और बारिश के कारण मौसम तो सुहाना है, पर दिल्ली में जल जमाव के कारण जनता को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। और इसी बीच जब दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के ऑफिस में पानी यानी कि जल जमाव होने का वीडियो सामने आया है तो इसको लेकर जनता ने अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार से सवाल पूछे हैं और कहा है कि आप जब अपने ऑफिस में ही जल जमाव को नहीं रोक पा रहे हैं तो फिर आप दिल्ली में जल जमाव को कैसे रोकेंगे। आपकी इस पर क्या राय है, आप इस बारे में क्या सोचते हैं, हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताएं और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए South Block Digital. नमस्कार।